मतलब यहां आपका अनुम्हाव कैसा है मतलब कैसी बजा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है किसी को बढ़ी आप से विदाया है ना सूदा एक लंबर सूदा है यहां पर मतलब रहने के लिए हैं तो जो भी अगर किसान भाई या वैपारी भाई जैपूर राजस्थान से देख र नहीं चन्ते दूर रहे हैं जाएं जैपूर से तो आ सकते हैं यह वहां से आतें यहां पर आयंदे तो आप लोग भी अगर करना चाहते तो यहां पर आ सकते हैं है अ tapahti एधर है कफी संदर है झार देखित का पीछे से बाल्ड की दूरी जो बॉंड बना रहा हुए दुवान करने में काफी सही रहे हैं देखें काफी अच्छी क्वाल्टी की भैंस है गोल्ट्षिंग में है बच्चा किया है कौँ से बयान में बच्चा किया है पाला की बयान कौँ सा दोला देखें काफी बढ़िया बैसे नीचे बच्चा आए पाला में मुझूद है यह मंडी में मक्सुम गंच और अभिवार को लगती है क्या चमता है दूद की भाई मौके पे 14 किलो है जैसे बहुत से खरीदार आए होंगे तो कितना लगा रहा है इसका दाम एक लगा रहा है खरीदने वाले और आप क्या मामे रहा है यह सकतर तो कितना मिल जाएगा तो आप छोड़ देंगे अच्छा जैसे हम वीडियो हर रवियार को बनाते हैं तो जो इसका में मालिक हो अपने नंबर इसमें बता सकते हैं क्या आप में मालिक अच्छी वाली होती हैं तो अगर आप अवर्बजार को इसी भाइस लाएंगे तो आपका नंबर जो है हमारे पास लाएगा भाइस जो है काफी क्वाल्टी वाली है इस लिए इसको अच्छ तरीके दो तीन बार चला करके दिखा रहे हैं लेआओ भाई तो अगर आप पसु धन खरीदें तो देख करके अच्छा धन खरीदें अच्छा पसु धन खरीदें जो आपको फाइदा दे देखिए आईसी भैंस क्वाल्टी वाली भैंस यहां से खरी सकते हैं चाउदा से पंदर लिटर दूद बता रहे हैं इसका होगा चलिए हम दूसरी और भैंस जो है कवर करते हैं यह भैंस की वीडियो हो गई चलिए ठीक है वहीं पसु पालक सात्यों देखिए काफी बन्हें क्वाल्टी की भैंस है और गोल सिंग वाली है इसके बांट ज्यादा मोटे नहीं है पदले ही हैं लेकिए और पीछे से वीडियो देख सकते हैं लोग देखिए गुमा पिरा के हम चारों तरब से दिखा रहे हैं है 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 आपकी थोड़ा वीडियो बनवा ली गया है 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 देखे काफी अच्छी भैंसे है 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 हम नहीं कूल कि अ है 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 तो एक भैंस की यहां पर मिल्किंग हो रही है इसी की हम डिटेल ले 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 रहे हैं तो देखिए भैंस काफी अच्छी है तो भाइस इसकी आप मिल्किंग कर रहे हैं कि कितना दूद निकालेगी अच्छा तो भिक्क्री करने के लिए बिग गई है कि अभी नहीं कि आप खरीदे हैं यहां पर दोस्तों इन्होंने खरीदा है जुबेरगन पसुमंडी में काफी अच्छी भैंस है 16-17 लीटर दूद निकालेगी आप लोग देख सकते हैं तो आपने कितने के घरी थी भाई एक लाग त्रिफपन हजार की दोस्तों अगर बसुदान अच्छा रहता है तो आदमी पाइसे देने में संकोच नहीं करता है अगर यह दूद दे रही है तो लाग एक लाग त्रिफपन हजार यह बोल रहे हैं कि हमने लिया है काफी अच्छी भैंस है और यहां पर यह मिल्किंग कर रहे हैं इसकी बोले सोला से सत्तरा लीटर दूद देगी तो ऐसा पसुदान अगर आप खरीदना चाहते हैं तो जुबेर गंज में आपको आसानी से मिल जाएगा तो आपने ज्यादा तो नहीं दे दिया एक लाग तिरफपन हजार भाई हमने का आपने ज्यादा तो नहीं दे दिया आप आपको सही लगा अच्छा क्वाल्टी वाली भैंस यह अच्छी है और यह दूद निकाल रहे हैं विसका कि वी आर कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि निकाल सकते ख़ला अगर बढ़िया ओ नीचे पाड़ा या पानी है बच्चा इसका कितने दिन की है यह अच्छा अच्छा यह बच्ची है देखो माँ पर पानी है छे दिन की है अभी इसका दूरी निकाली ही रहे हैं अभी तक यह निकाली रहें देख सकते हैं आप लोग इसकी बांट देखिए आसानी से निकाल ले रहे हैं दूरी इसकी बांट की काफियत कि दुआन करने में सही है देख सकते हैं अब लोग आप कहा करेने वाले हैं जैपूर से आए राजजाइपूर रजस्तान वहां से आए हैं यह दो तो विक यह क्रेटा थे यानि यह खरीदने के लिए हैं और इनको यह पसंद आ गई और इन्होंने ले लिया देख सकते हैं अभी इनके पास एक वहां साहर है उसके बारे में जानकारी लेते हैं जो हमने पहले वीडियो में दिखाया है अभी उसकी हम डिटेल लेंगे यह भाई मिल्किंग कर लें तो अब आए बान बानिये ने एक बार और चला दी जबी यह बीना चलाय कहां होगा क्यों वीडियो सूठ हो नहीं पाई ठीक से एक लाग साथ हजार की आपको महेंगी नहीं लगी है ना पसुदन अच्छा इनको लगा तो इन्होंने ले लिया अगर आप भी खरीदना चाहते हैं इसी तरीका के पसुदन तो आप लोग यहां आ तकते हैं और वीडियो अगर अच्छी लग रही लाव मिल रहा है आपको इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दें अपने भाई दोस्तों के पास और चैनल पर नहीं आ रहे हैं हिंदुस्तानी किसान चैनल पर तो सस्क्राइब कर ले यह भाई आए हैं वैपारी भाई क्या नाम है आपका फैजान यह जै आप मिल रहा है तो इस तरीके की वीडियो को लाइक करें ताकि आपको और भी फिट वीडियो मिलती रहे हमारे चैनल के माद्याम से और हम किसान भाई के लिए वीडियो लाते रहते हैं तो बहुत ही सुंदर सुडावल भाईस है आप बहुत ही ज्यादा खुशूरत भाई सब्सक्राइब का हुआ है जिए नंबर 11 के पास यह हमेशा रहते हैं मौजूद आप लोग से नंबर 11 में आ सकते हैं को तवाली के पास किया से 10 किया 11 अथा फाक्तल अपने और भी बनिये तो किया यहां अचा यह यह पास अब Islam की यह वी पार स्काइब हां तो यह आपने खरीदी यहां से कितने की पड़ी है कि तो कुछ खरीदार विखती हैं जो खरीदे हुए एक लाग बावन अजार की आप भी राजस्तांस हैं क्या जैपुर राजस्तांस क्या नाम है आपका आजम नाम है देखें इन्हों भी एक भावन करीदा है जैपुर राजस्तांस आते हैं तो इन्हें बच्चा दिया है क्या बच्चा है दूति चंगता क्या है भाई 12 किलो चंगता है इसके और इन्होंने आपर खरीदा कितने की पड़ गई आपकी यह पचासी अजार की यह पड़ी है दोस्तों चलिए ठीक है इसका पाड़ा अच्छा देखिए इसकी नीचे पाड़ा है बता रहे हैं इसकी क्या चंगता है दूद की तो बैटी है कैसे पाड़ा खळेंगा अभी देख सकते हैं तो ग्यारा नंबर सेट में कि यहां पर है मतलब खरीदने आते हैं कि वेचनी पी आते हैं राजिस्तान भेचते हैं आच्छा आप यहां सा खरीद करके ले जाते हैं ठीक पीछिए ठीक ना है जली ठीक है आपको मलब यहां आपका अनुभव कैसा है में गश्य बजा रहे ह जे आना चाहते हो तो सूदा खुल मिलेगी हां यहां पर मतलब रहने के लिए अर्चीज की वेस्ता है तो जो भी अगर किसान भाई या वैपारी भाई जैपूर राजस्थान से देख रहे हैं यह भाई जैपूर के ही हैं इनका नाम फैजान है तो अब लोग अगर काफी बड़ी और सुन्दर भाईस है सिंग देखिये आपकी है क्या क्या है कितने दिन का है कि बारा तेरा दिन का बच्चा है पाला है कि दोला है न कि दूर दिल किना दे रही है कि बारे लिटर मोगे पहे है क्या दाम है इसका एक लगशाथ हजार कि साथ यह राक्ट ऊपर है ना एक लाक्ट शाथ हैं उसी इसाथ दाम भी बता रहे हैं एक लागशाथ हजार रुबए बता रहे हैं कि इसका जो खरिद्धार व्यक्ति आ रहे हैं कितना लगा रहे हैं वाई इसका अच्छा कितने चानल अमनल मिल जाएगा तो ठोज हो गया एक चालिश क्या नाम है अनिल यादो कहां से हैं बस्तिव बस्तिव